मगरमच मगरमच का नाम सुनते ही हमारे दिमाग में एक बहुत ही खतरनाग और विक्रानी में छुबर के आचाती है लेकिन आज हम एक ऐसे मगरमच के बारे में बताने जा रहे हैं जिसने आज सुर्ण कभी भी किसी को नुक्सान नहीं पहँचाया 9 अक्टूबर की राद अपने प्रान त्याद दिये या मगरमच मंदिर की जील में बीते 70 सालों से रह रहा था इस मगरमच के बारे में सबसे खास बात लिया थी कि ये दुनिया का एक मात्रिश शाका हरी मगरमच था मंदिर पर शासन का दावा है कि वह सिर्फ मंदिर का प्रसाद खाकर ही अपना जीवन यापन करता था मंदिर के पुजारियों के अनुसार दिवे मगरमच अपना अधिकांश समय गुफा के अंदर बिताता था और दोपहर के वक्त ही बाहर निकलता था धार्मिक मानेता की माने तो मगरमच बविया उसकोफा की रक्षा करता था जिसमें भगवान गायब हो गए थे मंदिर के अधिकारियों ने 9 अक्टूबर की रात में जील में उसे इम्रत पाया उसके बाद तो जिसने भी इस खबर को सुना वह दर्शन को दोड़ा चलाया आपको बता देंगी मगरमच बविया तलाब में रहने के बावजूद मचलिया और दूसरे जलिये जीवों को नहीं खाता था इसके अलमावा दिन में दो बार वह भगवान के दर्शन करने के लिए निकलता था एसानिये लोग भी बताते हैं कि बविया सिर्फ मंदिर में पूजा के दोरान चड़ाया गया प्रसाद ही खाता था जिसमें पके हुए चावल और गुर्शामिर होता था भाकते निडर होकर उससे अपने हाथों से प्रसाद खिलाया करते थे आम लोगों के साथ विभिन राश नेताओं ने भी बविया के अंतिम दर्शन की और उसे शद्धान जिली अरपित की मगरमच कासर गोर जिले के कुमला में सिर्य अनंत पदनाब स्वामी मंदिर का हिस्सा रहा है इसलिए बविया कांतिम सस्का पूरे विधी विधान के साथ एक हिंदू सन्यासी के रोप में किया गया